भारत की सम्विधान जनक डॉक्टर भीम राव आंबेटकर की आज पूर्णति थी है 14 अप्रेल 1891 को मध्यप्रदेश की महू में डॉक्टर भीम राव आंबेटकर का जन्म हुआ था 1913 में अमेरिका की कोलंबिया युनिवासिटी में पढ़ाई के लिए इनका चैन हुआ 1916 में डॉक्टर भीम राव आंबेटकर को पीएचडी दी गई 1936 में डॉक्टर भीम राव आंबेटकर ने स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना की स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री भी रहे डॉक्टर भीम राव आंबेटकर भारत के संविधान निर्माण में डॉक्टर भीम राव आंबेटकर का एहम योगदान रहा 29 अगस्त 1947 को संविधान मसौदा समेटी के अध्यक्ष नियुक्ठ हुए 26 नवंबर 1949 को डॉक्टर आंबेटकर द्वारा रचित संविधान को पारत किया गया मार्च 1952 में राजसभा के सदसनियुक्थ हुए डॉक्टर भीम राव आंबेटकर समाजवाद के विरोध में बाबा साहिब ने संघर्ष का बिगुल बजाया समाजविक असमानिता दूर कर दलीतों के मानव अधिकार की प्रतिष्ठा करना इनका लक्ष था 6 दिसंबर 1956 को दिल्ली में डॉक्टर भीम राव आंबेटकर का मिधन हो गया 1990 में मर्नो प्रांथ डॉक्टर आंबेटकर को भारत रतन से नवाजा गया 200 दिल्ली में प्रतिवक्टर इनका याजा करतों को झाल झाल